Hello everyone, welcome to my channel. आज मैं बना रही हूँ चिकन degi biryani. अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो चलिए बनाना शुरू करती हूँ। इसके लिए मैंने सवा किलो biryani के लिए नफीस चावल लिया है। ये देखिए कितने बारीक और पतले चावल हैं। इसे मैंने अच्छी तरह से वॉश करके भिगो दिया और ये एक किलो chicken लिया। इसे मैंने अच्छी तरह से साफ़ कर लिया। इसमें मैं दो छोटा चम्मच फुल अदरक लहसुन का पेस्ट डाल रही हूँ, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटा चम्मच फुल लाल मिर्च पाउडर और एक छोटा चम्मच फुल मैं हूँ, ये हमारा होम मेड गरम मसाला पाउडर है, इसे मैं डाल रही हूँ। और अब मैं इसमें डालूँगी एक चम्मच फुल नमक। अब chicken को मसालों के साथ अच्छी तरह से मिक्स कर लेना। इसे मैं मैरिनेट करने, करके इतनी देर रखूँगी जितनी देर मैं बाकी की तैयारियाँ करूँगी। ये देखिए आठ बड़े आलूओं को मैंने अच्छी तरह से साफ़ कर लिया है। इसे मैं इस तरह से बड़े बड़े टुकड़ों में काट रही हूँ। इसी तरह से मैंने सभी आलूओं को देखिए काट लिया। इसमें मैं एक छोटा चम्मच नमक, वन पिंच फ़ूड कलर डाल रही हूँ। आप चाहें तो इसकी जगह पर हल्दी पाउडर भी डाल सकते हैं। अब आलूओं को मैं अच्छी तरह से बॉईल कर लूँगी। ये पाँच प्याज लिए हैं मैंने, मैं इसे चॉप्ड कर लूँगी। ये करीब 200 ग्राम सरसों तेल को मैं गरम कर रही हूँ। तेल गरम हो गए हैं, मैं इसमें अपनी प्याज को फ्राई कर रही हूँ, जो प्याज मैंने अभी चॉप किया था। ये देखिए प्याज हमारे गोल्डन हो गए हैं। अब ये मैरिनेट किया हुआ chicken मैं इसमें मिक्स करूँगी। इसे अच्छी तरह से biryani और तेल के साथ मिक्स करके भूनना है। और ये जो गमले में मैंने chicken रखा तो उसमें थोड़े मसाले लगे हैं, तो मैं इसमें थोड़ा सा पानी डालकर इसे भी ऐड कर दे रही हूँ। ये देखिए chicken को अच्छी तरह से मैंने मिक्स कर लिया। इसे मैं ढक कर करीब पाँच से सात मिनट पकाऊंगी। ये देखिए थोड़ी सी मैंने पुदीना की पत्ती और थोड़ा मैंने धनिया का पत्ती लिया है। इसे मैं दरदरा सा ग्राइंडर में पीस लूँगी। आप चाहें तो इन्हें चॉप्ड करके भी डाल सकती हैं। दूसरी तरफ देखिए हमारे आलू बॉयल हो गए हैं, मैं इसके पानी को ड्रेन कर लूँगी। इधर देखिए हमारी chicken की भुनाई हो रही है। ये देखिए करीब पाँच सात मिनट हो गए हैं, किनारे से ऑयल सेपरेट होने लगे हैं, chicken अच्छी तरह से भुना गए हैं। अब दो टमाटर को मैंने चॉप्ड करके रखा है, अब उसे मैं इसमें ऐड कर दूँगी। ये देखिए मैं टमाटर को ऐड कर रही हूँ। अब टमाटर के साथ मैं chicken को एक दो मिनट अच्छी तरह से भून लूँगी। chicken गलने में ज़्यादा वक्त नहीं लगता है, इसकी भुनाई करते करते ये गल जाते हैं। ये देखिए टमाटर के साथ भी मैंने chicken को अच्छी तरह से भून लिया है। अब मैं इसमें करीब 200 ग्राम मैंने दही लिया है, उसमें मैं वन फोर्थ स्पून मैंने नमक ऐड किया, इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। अब मैं दही को chicken के साथ अच्छी तरह से भून लूँगी।
ये देखिए दही के साथ हमारे chicken अच्छी तरह से भुना गए। अब मैं जो पुदीना पत्ती और धनिया पत्ती जो मैंने दरदरा सा पीसा था उसे डाल दिया है। साथ ही एक नींबू का रस और पाँच छः हरी मिर्च को मैंने चॉप करके रखा था उसे भी डाल के अच्छी तरह से इन्हें एक दो मिनट भून लें। बस हमारा chicken तैयार है। अब मैं इसमें रिफ़ाइन ऑयल ले रही हूँ। ये करीब डेढ़ सौ ग्राम मैंने ऑयल लिया है। इसमें दो प्याज को मैंने स्लाइसेस में काट लिए हैं। इन्हें मैं गोल्डन फ्राई करूँगी। ये प्याज जब मैं biryani को दम लगाऊँगी उस वक्त यूज़ करूँगी। ये देखिए प्याज हमारे फ्राई हो रहे हैं। प्याज निकालने के बाद जो ऑयल बचे हैं मैं उसमें अपने आलूओं को डीप फ्राई करूँगी। आप चाहें तो ऑयल की क्वांटिटी बढ़ा दें, उससे ज़्यादा से ज़्यादा आलू एक बार में फ्राई हो जाएंगे। अब इस तरह से पलट के हमें दोनों तरफ से अच्छी तरह से आलूओं को फ्राई कर लेना है। ये देखिए कितनी अच्छी तरह से हमारे आलू फ्राई हो रहे हैं। इस तरह से मैंने सभी आलूओं को फ्राई कर लिया है और ये जो ऑयल बचे हैं इसे मैं जब biryani को दम लगाऊंगी उस वक्त यूज़ कर लूँगी। चावल के लिए मैंने पानी को गर्म कर लिया है। ये मैंने गरम मसाला लिया है, दो चक्री दालचीनी का फूल है, एक स्टिक दालचीनी है, आठ दस लौंग, दो छोटी इलायची, दो बड़ी इलायची और कुछ तेज़पत्ता है। इसे मैं पानी में डालकर अच्छी तरह से बॉईल करूँगी। ये देखिए पानी में अच्छी तरह से बॉईल आने लगे हैं। अब मैं इसमें चावल ऐड कर रही हूँ। साथ ही मैंने नमक भी डाल दिया है। अब यहाँ पे आप चाहें तो नमक को टेस्ट कर लें, चावल में नमक कम नहीं होना चाहिए। ये देखिए चावल हमारे करीब सेवेंटी से एट्टी परसेंट कुक हो गए हैं। मैं इसके पानी को ड्रेन कर लूँगी। अब ये जो गरम मसाला मैंने चावल में डाला था इसे चून कर अलग कर लेना है। ये देखिए हमारे chicken भी कुक्ड हैं, चावल और आलू भी। बस अब क्या बचा है, इन्हें दम लगाना। इसके लिए मैंने बड़ी सी देग ली है, इसे मैंने सीम आंच पे गरम कर लिया है। अब इसमें मैंने ऑयल डाला है ताकि हमारी biryani नीचे से चिपके नहीं। और ये आधा chicken मैं पहला लेयर में यूज़ करूँगी। मैं दो लेयर chicken का, दो लेयर चावल का डालूँगी। इसमें मैं थोड़े से गरम मसाला पाउडर छींट रही हूँ और कुछ धनिया की पत्ती। अब इसके ऊपर मैं चावलों की तह बैठा रही हूँ। इस तरह से देखिए। अब दूसरा लेयर chicken का जा रहा, बाकी बचे हुए सभी chicken को मैं दूसरे लेयर में डाल दूँगी। इसके ऊपर फिर से गरम मसाला पाउडर मैंने छींटा है, हरी धनिया की पत्ती और दो तीन बूंद मैं डाल रही हूँ biryani एसेंस। उसके ऊपर बाकी बचे हुए चावलों को डाल रही हूँ।
अब इसके ऊपर ये जो आलू मैंने बना के रखे हैं, इसे अच्छी तरह से बिछा देना है। अगर आपको आलू पसंद नहीं है तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। हमारे घर में आलू बहुत पसंद किए जाते हैं, इसलिए मैं ज़रूर से डालती हूँ। अब उसके ऊपर मैं धनिया पत्ती डाल रही हूँ और बाकी जितने बचे ऑयल हैं उसके ऊपर से मैंने सब डाल दिया। एक नींबू को मैंने छोटे छोटे टुकड़ों में काट लिया था, उसे भी मैंने डाल दिया है। दो तीन बूंद biryani एसेंस और फूड कलर को थोड़ा सा मैंने दूध में घोल के रखा था, उसे भी मैंने डाल दिया। ये ऑप्शन ऑप्शनल है, आप चाहें तो स्किप कर सकते हैं। और जो प्याज मैंने फ्राई करके रखा था उसे भी मैंने स्प्रिंकल कर दिया। साथ ही इसमें दो तीन चम्मच घी डाल रही हूँ, ये आप ज़रूर से डालें, ये आपकी biryani के टेस्ट में चार चांद लगा देगा। अब इसे एक कपड़े से, एक सूती कपड़े से ढक के और उसके ऊपर से ढक्कन लगा के कोई भारी चीज़ ऊपर से रख दें। मीडियम आंच पे पाँच मिनट, सीम आंच पे दस से पंद्रह मिनट इसे दम लगाएं। अगर आपके पास टाइम है तो आधा घंटा बाद इसे सर्व करें। ये देखिए मज़ेदार biryani बनकर तैयार है। इसे हल्के हाथों से अच्छी तरह से मिक्स करें।